देखिए, आज के इस वीडियो में आज का हमारा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यहाँ पर देखिए, मानव में बच्चे का ling nirdharan कैसे होता है या लिंग निर्धारण में गुणसूत्र की भूमिका को समझाइए। देखिए, ये प्रश्न आपका सन 2020 और सन 2021 में भी आया था। मोस्ट आईएमपी प्रश्न। आइए इस प्रश्न को हम अच्छे से समझते हैं। देखिए, प्रत्येक मनुष्य में तेईस जोड़े गुणसूत्र होते हैं। तेईस जोड़े नर में होंगे और तेईस ही जोड़े मादा में होंगे। देखिए, टोटल जो गुणसूत्र बनेंगे, कितने गुणसूत्र? बानवे बनेंगे। कितने बनेंगे? बानवे। क्योंकि नर में भी छियालीस होते हैं गुणसूत्र और मादा में भी छियालीस, तो टोटल हमारे बनेंगे बानवे गुणसूत्र। देखिए, जो नर और मादा है, इनमें जो बाईसवें जोड़े, बाईस जोड़े तो क्या होंगे? समान होंगे। कैसे होंगे? समान। लेकिन जो तेईसवां जोड़ा है यह समान नहीं होता है। तो लिंग निर्धारण के लिए तेईसवां ही जोड़ा उत्तरदायी होता है। देखिए, इनके बीच हम निषेचन देखते हैं। तो देखिए, एक तरफ नर लिख दिया है मैंने, दूसरी तरफ मादा। तो नर का तेईस बाईसवां जोड़ा तो समान है, लेकिन जो तेईसवां जोड़ा है वह है एक्स और वाई, ये नर का है। देखिए, मादा में आप देखिए बाईसवां जोड़ा भी समान है और तेईसवां भी क्या है, एक्स और एक्स होता है। देखिए, इनसे हम गैमेट निकालेंगे। गैमेट देखिए युग्मनज, तो इस तरह से निकलेंगे एक्स और वाई। यहाँ से इन दोनों से एक्स और एक्स। तो देखिए, जब हम इस एक्स का निषेचन किसके साथ कराएंगे, इस वाले एक्स के साथ, तो एक्स और एक्स बनेगा। और जब हम इस वाले एक्स का निषेचन इस वाले एक्स के साथ कराएंगे तो एक्स और एक्स बनेगा। इसी तरह हम वाई का भी निषेचन इस वाले एक्स से कराएंगे तो एक्स और वाई बनेगा। यहाँ पर क्या बनेगा, एक्स और वाई। इसी तरह इस वाले एक्स में वाई का निषेचन होगा, तो एक्स और वाई। तो देखिए क्रिया क्या बनी हमारी यहाँ पर कि दो तो हमारे एक्स एक्स बने और दो बने एक्स और वाई। और तो हमें पता ही है एक्स वाई क्या होता है, ये लड़का, जब लड़का की प्राप्ति संतति कौन सी होती है, लड़के की, कि ये भी क्या बनेगा, लड़का ही। और जब एक्स एक्स गुणसूत्र मिलते हैं तब लड़की, कौन सी संतान उत्पन्न होगी, लड़की, ये भी लड़की। तो लड़के के लिए कौन सा गुणसूत्र उत्तरदायी होता है, वाई। यदि वाई गुणसूत्र यदि कमजोर है और यदि सफल नहीं हुआ तो क्या बनेगी संतान, कौन सी होगी, लड़की। तो ये था हमारे नर और मादे दोनों में हमने निषेचन कराया तो हमें प्राप्त हुए यहाँ पर लड़की, लड़, जब एक्स एक्स युग्मनज बनते हैं तो लड़की, और जब एक्स और वाई का निषेचन होता है तो संतान लड़का प्राप्त होता है। ये इस प्रश्न को अच्छे से हम देखते हैं कॉपी में। तो देखिए कि प्रत्येक मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिसमें से बाईस जोड़े गुणसूत्र नर तथा एवं मादा दोनों में समान होते हैं। बाईस जोड़े गुणसूत्र नर और मादा में दोनों में समान होते हैं, लेकिन तेईसवां जोड़ा मादा में तो एक्स एक्स होता है, लेकिन नर में तेईसवां जोड़ा गुणसूत्र एक्स और वाई होता है। तो यही लिंग निर्धारण के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कौन सा जोड़ा, एक्स वाई, यानी तेईसवां जोड़ा ही लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी होता है, इसीलिए इसे लिंग गुणसूत्र भी कहते हैं। इसीलिए इसे क्या कहते हैं, लिंग गुणसूत्र भी कहते हैं। यदि नर का एक्स गुणसूत्र मादा के एक्स गुणसूत्र से मिलता है तो, तो होने वाली संतान लड़की होगी। तो जब नर का एक्स गुणसूत्र मादा के एक्स गुणसूत्र से मिलता है तो संतान लड़की प्राप्त होगी। लेकिन जब यदि नर का एक्स गुणसूत्र मादा, सॉरी, नर का वाई गुणसूत्र मादा के एक्स गुणसूत्र से मिलता है तो होने वाली संतान क्या होगी, लड़का होगा। तो यही मनुष्य में लिंग निर्धारण की क्रिया है। लड़के की प्राप्ति कब होती है, जब पुरुष का देखिए वाई गुणसूत्र किससे निषेचन करेगा? स्त्री के एक्स, किसी भी एक्स से यदि निषेचन हो गया तो संतान क्या होगी? लड़का होगा। तो डिपेंड किस पे करेगा कि लड़का प्राप्त होगा। खोट यदि लड़का नहीं हुआ तो गलती किसकी होगी? पुरुष की, ना कि स्त्री की। तो वैसे तो समाज लड़के के लिए किसको जिम्मेदार ठहराता है? स्त्रियों को। तो स्त्रियों को नहीं, किसको जिम्मेदार ठहराना चाहिए? क्योंकि एक्स और वाई पुरुष में होता है, तो यदि वाई कमजोर है इसमें गुणसूत्र, तो यदि उसने कमजोर है तो निषेचन नहीं किया, उसके बदले किसने निषेचन किया? एक्स, यानी कि ये कमजोर है तो ये करेगा निषेचन। तो एक्स ने मादा के किसी भी एक्स से यदि निषेचन किया तो संतान लड़की होगी। तो जिम्मेदार मादा नहीं है, माता नहीं होती है, पिता होता है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आपको अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लेना है इस प्रश्न का। इसके पहले एक बार और यहाँ पर हम दोहरा लेते हैं कि प्रत्येक मनुष्य में तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, जिनमें से तेईस जोड़े गुणसूत्र नर एवं मादा दोनों में समान होते हैं। लेकिन तेईसवां जोड़े, तेईसवां जोड़ा मादा में तो एक्स एक्स होता है, लेकिन नर में एक्स वाई गुणसूत्र होता है। यही ling nirdharan के लिए महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। कौन सा जोड़ा? तेईसवां जोड़ा। इसीलिए इसे लिंग गुणसूत्र भी कहते हैं। यदि क्या है, यदि नर का एक्स गुणसूत्र मादा के एक्स गुणसूत्र से मिलता है तो होने वाली संतान लड़की होगी, और यदि नर का एक्स सॉरी वाई गुणसूत्र मादा के एक्स गुणसूत्र से मिलता है तो होने वाली संतान लड़का होगा। और यही मनुष्य में ling nirdharan की क्रिया है। तो ये प्रश्न आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। तो अब आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहीं से कि मनुष्य में ling nirdharan को समझाइए।